दोस्तों, Raj Comics की Sarvanayak Series मेरे ख्याल से भारतीय कॉमिक जगत की ना सिर्फ सबसे लोकप्रिय बल्कि सबसे लंबी चलने वाली सीरीज़ भी साबित हुई है। बीते कुछ वर्षों में इस सीरीज़ को पाठकगणों का भरपूर स्नेह और समर्थन प्राप्त हुआ है, लेकिन ये दुर्भाग्यपूर्ण ही था कि किन्हीं कारणों के चलते ये सीरीज़ ठंडे बस्ते में चली गई थी। लेकिन ये हम पाठकगणों का शायद प्रेम और समर्थन ही था जो जिसकी वजह से इस सीरीज़ की अब पुनः वापसी हुई है और इसने अपने अब आगे का सफ़र तय करना शुरू कर दिया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धीरेन्द्र, आप देख रहे हैं comics Animal और आज मैं बात कर रहा हूँ Sarvanayak Series के त्रयोदश खंड अर्थात थर्टीन पार्ट की। और ये वो पार्ट है जिससे इस सीरीज़ ने अब अपने आगे का सफ़र शुरू कर दिया है। चलिए इस कॉमिक्स के बारे में थोड़ी और बातें कर लेते हैं। हम्म, तो आइए दोस्तों बात कर लेते हैं इस कॉमिक्स की, इसके टीम क्रेडिट की। बट उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अपना सर्वनायक का अब तक का कलेक्शन। थोड़ा सा हैवी है। देखिए एक अनूठा अवसर भी है मेरे लिए थोड़ा सा शो ऑफ करने का अपनी कलेक्शन को लेकर। तो ये आप देख सकते हैं युगांधर, इसका फाउंडेशन सेट कॉमिक्स और सेकंड पार्ट सर्वयुगम सर्वदमन। तो टोटल ये बारह पार्ट्स में ये सीरीज़ अब तक आई थी। सर्वसंग्राम तृतीय खंड और सर्वसंहार, कहानी दर कहानी, कॉमिक्स दर कॉमिक्स, सर्वमंथन, ये बहुत बेहतर होती गई जो इसका नैरेटिव है। सर्वसंधि, सर्वक्रांति और ये सर्वशक्ति आप देख सकते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा Sarvagrahan, ये कहानी दर कहानी, कॉमिक्स दर कॉमिक्स, कहानी बेहतर से बेहतर होती गई। सर्वव्यू आपने अभी देखी, फिर सर्वप्रलय और अंत में सर्वरण जो कि इसका लास्ट पार्ट था, द्वादश पार्ट, ट्वेल्थ पार्ट। और अब हमारे हाथों में आया है इसका थर्टीन पार्ट, त्रयोदश खंड Sarvagrahan. सो आइए इसके टीम क्रेडिट्स के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। और ये शुरुआत में नहीं मिलेगा, तीन चार पेजेस के बाद ये थोड़ा खिसका दिया गया, लेकिन क्या ज़बरदस्त योद्धा की जो एंट्री होती है वहाँ पर इसका टीम क्रेडिट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले बात कर लूँ, लेखक इसके नितिन मिश्रा हैं, चित्रांकन हेमंत कुमार जी का है, स्याहीकार दो लोगों ने काम किया है, विनोद कुमार और जगदीश कुमार ने। रंगसज्जा है भक्तरंजन, सुनील दस्तूरिया और शदाब सिद्दीकी की। शब्दांकन है गंगेले ब्रदर्स और निशांत पराशर का। मुखपृष्ठ देखा है हेमंत, जगदीश और शदाब ने। और इस सब का जो ये सम्मिलित प्रयास इन लोगों का है वो एक बहुत ही बेहतर नतीजे के रूप में सामने आया है। तो कहानी के बारे में बात करने से पहले मैं इस कॉमिक्स के पिछले पार्ट के बारे में आपसे थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। पिछला पार्ट था इसका सर्वरण। और दोस्तों यकीन मानिए यहाँ तक ये सीरीज़ बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही थी, लेकिन जो आखिरी के छः पेजेस हैं इस कॉमिक्स के, आ, उसमें थोड़ा सा मज़ा किरकिरा कर दिया। मतलब ये मानिए कि आ, आपको स्वीट डिश खिलाने के बाद जैसे करेला चखा दिया हो, क्योंकि आखिरी के छः पन्नों में इस कहानी की जो पेस और इंटेंसिटी है इस सीरीज़ की, उसको थोड़ा सा अवरुद्ध कर दिया आ, कुछ ऐसे अप्रासंगिक सीन लाकर। आ, मतलब राज किड्स यूनिवर्स जो कि सिर्फ़ बच्चों को डेडिकेटेड एक comics मतलब सेक्शन शुरू किया था Raj Comics ने तो उसके जो पात्र किरदार थे दो थोड़े अलग थे जैसे फाइटर टोड्स और ग्रीन माम्बा वो, वो किरदार मेन स्ट्रीम में आते हैं बट थे वो बच्चों को लेकर ही टारगेटेड थे। तो उनके अलावा बॉबी टफी चेरी डमरू ये जो बच्चों वाले किरदार थे उनका समावेश आखिरी के छह पेजेस में इस तरह से कर दिया कि वो बिल्कुल आउट ऑफ़ प्लेस लग रहे थे। तो कहीं भी वो फिट नहीं बैठ रहे थे। आ, मुझे थोड़ी हैरत हुई थी ये देखकर कि आ, कोई राइटर इतना ज़बरदस्त सीरीज़ लिखने के बाद ऐसी चूक कैसे कर सकता है कि जहाँ पे कहानी की जो संजीदगी है उसके साथ थोड़ा समझौता हो जाए ऐसे बच्चों वाले किरदारों को बीच में ज़बरदस्ती मतलब उन पात्रों को डालकर। एक उनके डिफेंस में मैं ये बात समझ सकता हूँ कि उनको इस ऐतिहासिक सीरीज़ में Raj Comics यूनिवर्स के सभी किरदारों को कैप्चर करना था। ये एक रीज़न हो सकता है। अदरवाइज़ और ये रीज़न हो भी तो मुझे लगता है कि इसको भी बेहतर तरीके से किया जा सकता था, क्योंकि ये जो किरदार हैं, ये बच्चों वाले, मुझे लगता नहीं कि इनका इस सीरीज़ में उसकी बढ़ती कहानी में कोई खास योगदान होगा। तो उनको सिर्फ़ काउंटिंग के लिए ही मतलब रखा गया है सीरीज़ में तो उनको किसी और तरीके से भी दिखाया जा सकता था। बहरहाल, अगर हम Sarvagrahan की कहानी के बारे में बात करें तो जो बात इस सीरीज़ का अभी तक हॉलमार्क साबित हुई है, जो उसका एक मेन अट्रैक्टिव पॉइंट रहा है यूएसपी रहा है वो इसकी गति और संजीदगी है तो वो आपको इस comics में वापस पटरी पर लौटती हुई दिखेगी। इस कहानी की शुरुआत ही एक धमाकेदार अंदाज से होती है, जहाँ पर यक्ष राक्षस गरलगंड की एंट्री होती है। उनका आह्वान किया हुआ है, किया गया है कि ताकि वो आ, समुद्र मंथन से निकली हुई एक अशुद्धि का आ, नाश कर सकें। तो यहाँ से कहानी आपको संभलती हुई नजर आएगी। आप सभी जानते हैं कि इस पूरी सीरीज़ में Raj Comics यूनिवर्स के सभी नायकों और खलनायकों का जमावड़ा दिखाया गया है। परिस्थितिवश वो आपस में टकराते हैं अलग अलग आयामों में, और उनका ये टकराव आने वाले भविष्य की दशा और दिशा निश्चित करता है। तो ये इसकी कहानी और यहाँ से आपको ये पूरी सीरीज़ फिर से संभलती हुई नजर आती है और एक अच्छी शुरुआत की नींव फिर से यहाँ पे रख दी गई है। बुगाकू, जागोता, कांगो, सपेरा, ये कुछ ऐसे नाम हैं जो आपको इस कहानी में फिर से देखने को मिलते हैं आ, और ये आपको नॉस्टैल्जिया से भर देते हैं। ये वो किरदार हैं जो हमारे जहन में अच्छी तरह छपे हुए हैं और फिर से उनकी स्मृति हमारे मस्तिष्क में मतलब फिर से उभर उठती है और एक अच्छी अनुभूति होती है हम लोगों को, क्योंकि ये हमारे पास से जुड़ी हुई है, हमारे बचपन से जुड़ी हुई है। तो इन सब किरदारों का वापस आना इस कहानी को और रोचक बनाता है।
गोजो और ध्रुव की जो लड़ाई वाला सीक्वेंस चल रहा है, वो अब अपने दूसरे पायदान पर है। तो वो भी आपको ठीक लगता है क्योंकि उसके साथ साथ कई और कहानियाँ भी चल रही हैं तो किसी भी तरीके से वो आपको स्ट्रेस नहीं लगता है। अब ये कहानी अपनी चिर परिचित सर्वनायक वाले अंदाज में आगे बढ़ती है और कहानी की पेस इतनी अच्छी है कि आप जल्द ही एक ऐसे मोड़ पर पहुँच पड़ते हैं कॉमिक्स के आखिर में, जहाँ पे एक हल्का सा अल्पविराम दिया गया है। बहुत ही रोमांचक मोड़ पर लाकर आपको खड़ा कर देते हैं और दर्शकों को डायरेक्ट कर देते हैं कहानी इसके अगले पार्ट की तरफ़, जिसका नाम है सर्व आयुध। दोस्तों आर्टवर्क के लिए मैं अब क्या ही कहूँ। हेमंत कुमार जी का बहुत ही बेहतर आर्टवर्क, जगदीश कुमार और विनोद कुमार जी की ज़बरदस्त थिंकिंग, ऊपर से भक्त रंजन और शदाब सिद्दीकी की कलरिंग और गंगेले ब्रदर्स एवं निशांत पराशर की बढ़िया टाइप सेटिंग, ये सब मिलकर इस पूरी कॉमिक के प्रारूप को जीवंत कर देते हैं। कॉमिक पेजेस के कॉर्नर्स पर ये जो आप ब्लैक स्ट्रिप्स देख रहे हैं वो थोड़ा आंखों को चुभते ज़रूर हैं, पर बाकी सब ठीक बन पड़ा है। लेकिन ये जो ब्लैक बॉर्डरिंग हुई है ये अनावश्यक ही की गई लगती है, क्योंकि वैसे ही थीम इस सीरीज़ की थोड़ी इंटेंस और थोड़ी डार्क है। सो ऐसे में इतना ज़्यादा ब्लैकनेस, ये जो कालापन है ये थोड़ा सा और खलता है, देखने में कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। अगर वाइट बॉर्डरिंग के साथ यही चीज़ आती तो एस्थेटिकली ज़्यादा अच्छी लग सकती थी। और अब यहाँ पे एक विशेष तथ्य के ऊपर आपका ध्यान मैं लाना चाहूँगा। ये जो जुडोका और गोजो को आप फाइट करते हुए देख रहे हैं, दरअसल पिछली कॉमिक्स, पिछले पार्ट सरवरन में तीसरी आँख को गलती से जुडोका बताने की भूल हुई थी। वैसी ही भूल यहाँ फिर से होने से बचा ली गई है, क्योंकि यहाँ भी इनिशियली तीसरी आँख को जुडोका बताने की गलती थी, हुई थी। और अब विशेष तौर पर अगर मैं मुझे किसी की तारीफ़ करनी हो तो यहाँ मैं इंकर और कलरिस्ट की करूँगा, जिन्होंने वाकई में बढ़िया काम किया। तो अब पहुँच गया हूँ मैं अपने फेवरेट सेक्शन पर, जहाँ पर आ, मैं बात करता हूँ अपने फेवरेट पैनल्स की। तो ये जो इंट्रोडक्टरी पैनल आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये गरलगंड नाम का यक्ष राक्षस इसका आह्वान किया गया है। और ये ऊपर जो ज्वालाव नाम का दैत्य है, जो अशुद्धि है, सागर मंथन से निकली है, उसको मारने के लिए इसका आह्वान किया गया है। और अगले फेवरेट पैनल की बात करूँ तो मैं यहाँ पर योद्धा एक बड़े जल स्रोत से उभरता हुआ निकलता है अपने ढकमानगन के साथ। तो ये मेरा दूसरा फेवरेट पैनल है। शायद पहली नज़र में आपको उतना इंप्रेसिव ना लगे, लेकिन अगर पीछे के पन्ने आप देखें और उस निरंतरता के साथ आगे बढ़ें तो जिस तरह से वो डाइव मारता है उस जल स्रोत में ये योद्धा ढकमानगन पाने के लिए, और वो तलहटी में जाते आते अपनी मेमोरीज से गुजरता है और फिर ढकमानगन को देकर लेकर उभरता है, तो बहुत ही इंप्रेसिव चित्रण किया गया है। और तीसरा ये जो एक और अशुद्धि निकलती है जो पूरे सूर्य के प्रभाव को ढक देती है, तो अंधेरे में खलनायक और नायक लोग किस तरह से दिखते हैं, बहुत ही सुंदर चित्रण किया गया है उसका। और एक और फेवरेट पैनल है मेरा, जहाँ पे जूडोका और गोजो फाइट करते हुए दिखते हैं। हालांकि दोनों ही कच्चे खिलाड़ी नज़र आते हैं, क्योंकि दोनों के ही वार <laughs> बेकार जाते हैं। सूश सूश करके मतलब हवा में हाथ घुमाते हैं और निकल लेते हैं। पर एनीवे, मतलब ऑल इन ऑल ये कुछ एक मेरे फेवरेट पैनल्स हैं जो कि मुझे बहुत ही अच्छे लगे और इसीलिए आपके साथ मैंने यहाँ पर उनको साझा किया है।
बात कर लेते हैं साइज़, प्राइस, पेजेस और नॉवल्टी की। तो लार्ज साइज़ में ये कॉमिक उपलब्ध है। स्टैंडर्ड कॉमिक साइज़ से अगर मैं इसको कंपेयर करूँ तो अंतर आपको साफ नज़र आता है। कीमत इसकी आ, इस कॉमिक की पाँच सौ रुपये है। स्टोरी टोटल 91 पेजेस की है और पेजेस अगर आप देखें तो एक एक पेज काफ़ी मोटा है, काफ़ी थिकनेस है एक एक पेज की। और हालांकि कॉमिक बुक को ये एक प्रीमियम लुक लुक देते ज़रूर हैं, बट थिकनेस अनावश्यक मालूम पड़ती है। इससे बाइंडिंग पर भी असर पड़ता है। थैंकफुली मेरी कॉमिक पर कॉमिक बुक बिल्कुल ठीक है और इसका श्रेय मैं खुद को दूंगा क्योंकि मैं बहुत ही सलीके से कॉमिक्स पढ़ता हूँ। नॉवल्टी की बात करें तो आ, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे क्यूट स्टैंडीज का एक यूनिवर्स कंप्लीट करने की कोशिश की जा रही है। नॉवल्टी के तौर पर हमें मिलता है गोजो का एक क्यूट सा स्टैंडी और मेरे पास स्टैंडीज की भरमार है, इसलिए मैं इसको खोलूंगा नहीं, एज it is इसको संभाल के रख लूँगा। तो दोस्तों अब आ गए हैं हम अपने फाइनल वर्डिक्ट की तरफ और फाइनल वर्डिक्ट ये है कि ये जो कहानी है इसके बारे में मैं क्या ही बात करूं। टिपिकल नितिन मिश्रा जी के अंदाज में लिखी हुई कहानी है, इंटेंस है, रोचकता से भरी हुई है, बहुत सारे पात्र हैं और ढेर सारा मसाला। उसके अलावा जो इसका आर्टवर्क है उसका रंगों के साथ मेल बहुत ही अनूठा है, बहुत ही अच्छे तरीके से इसको प्रस्तुत किया गया है। और ये कॉमिक्स आप निश्चित तौर पर ख़रीदिए, आपकी कलेक्शन की ना सिर्फ ये शोभा बढ़ाएगा बल्कि आपकी जिज्ञासाओं को और, और आपकी जो कल्पनाओं को एक नई उड़ान भी देगा। Sarvanayak Series ये वो सीरीज़ रही है जिन सबने हमको खुलकर सोचने में विवश किया है कि क्या-क्या संभावनाएं हैं भारतीय कॉमिक जगत में, कि एक नया यूनिवर्स जो क्रिएट किया है Raj Comics ने, अब यहाँ से मल्टीवर्स की तरफ जा रही है ये, ये, ये जो कहानी की पेस है और जो वक्त की मांग ही कहूँगा मैं कि नए नए आयाम हमको देखने को मिल रहे हैं। बहुत ही रोचक विषय वस्तु बन गई है ये कहानी, तो इसको आप ज़रूर खरीदें। एक बात मैं विदा लेने से पहले कहना चाहूँगा कि अक्सर लोग कहते हैं कि मतलब एक ही कॉमिक्स है, एक ही कहानी है, चित्रांकन भी ऑलरेडी हुआ पड़ा है, तो इन कहानियों का Gupta बंधुओं के खेमे से, अलग-अलग खेमे से आना, तो कौन सी कॉमिक्स लेना, किस खेमे की कॉमिक्स लेना उचित रहेगा। तो मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि आप सभी लोग समझदार लोग हैं, समझदार पाठकगण हैं, तो आप किसी भी खेमे की कॉमिक्स ले सकते हैं। लेकिन मेरी बस एक यही सुझाव रहेगा जो मैंने पहले भी कहा है कि आप किसी एक Gupta बंधु को सिलेक्ट करें और फिर उसी की, उसी के खेमे द्वारा लाई गई कॉमिक्स के साथ जुड़े रहें। ऐसे में होगा क्या कि एक तो आपकी निरंतरता बनी रहेगी कहानी की, क्योंकि एक ही स्टाइल को आप फॉलो कर रहे हैं। दूसरा, आपके, आपको खामियां कम नज़र आएंगी, आपको डिसअपॉइंटमेंट कम होगी, क्योंकि आप एक ही खेमे से आए हुई कॉमिक्स को, जो एक ही स्टाइल है उसको आप फॉलो कर रहे हैं। अगर आपने संजय गुप्ता जी की कुछ कॉमिक्स ले लिए और आगे चल के आपने शिफ्ट कर दिया मनोज गुप्ता जी खेमे द्वारा लाई गई कॉमिक्स हो या वाइस वर्सा, तो दोनों ही हालातों में आपको डिसअपॉइंटमेंट मिल सकती है। क्योंकि मैं आपको ये बता दूं, ये साफ कर दूं कि आने वाली एक दो कॉमिक्स के बाद से जो इस Sarvanayak Series जब अपने आखिरी पायदान पर पहुंचेगी, लास्ट के जो पाँच छः सात आठ जो भी कॉमिक्स आएंगी, आ, उसका जो प्रस्तुतिकरण है, उसका जो रिप्रेजेंटेशन है, वो कम्प्लीटली चेंज होने वाला है। तो पहले से तैयार रखिए अपने आप को मानसिक तौर पर और ये ये बात अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको भविष्य में काफ़ी अनचाही चीज़ों से आपको ये बात दूर रखेगी। बेफालतू के वाद विवाद से जो सोशल मीडिया पर होते रहते हैं, उनसे आपको दूर रखेगी। इसी नोट के साथ आज मैं आपसे विदा लेता हूँ, चलता हूँ। नमस्कार।